सब्सक्राइब कर दो हमारे ड्यूट चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हेलो अनुमस्ते दोस्तो आज सबीका हमारे अपने ड्यूट चैनल बबस स्वागत दोस्तो इस वक्त का इंपॉर्टन अपड़िट निकल के आ रहे है पंजाब गौर्णमेंट की तब से क्या पंजाब गौर्णमेंट ने बड़ापड़ जारी के वो तो गाइस मैं आपको आ तो अनलिमिटेड सवाल कभी भी और कहीं भी चाहे आपका सवाल क्लास 6-12 तो आईटी जी नीट का हो या फिर सीबिसी यूपी राजस्तान किसी भी स्टेट बोर्ड का कोई भी सब्जेक्ट हो फिजिक्स केमेश्टी मैथ बालोजी साइंस आपके सभी सवालों का जवाब म तो गाइस पंजाब गौवर्मेंट जासे बड़ा अपडेट ये निकल के आ रहा है कि पंजाब के अंदर जैसा कि आपको पता ही कि इलेक्शन अभी 20 फैप से इलेक्शन होने बाले है पंजाब के अंदर अभी स्कूल खुलने के चांसे कम है बट पंजाब के जो प्रिंसि तो भी पंजाब पंजाब के अंदर स्कूल इसी जल्दी नहीं खुलेगा क्यों कि पहले सबसे बड़ा रेजन ये है कि पंजाब में इलेक्शन है दूसरा पंजाब के अंदर इतने अच्छे हैर यालिटी में एक तरफ पूरे इंडिया की स्कूल मान लो और एक तरफ पंजाब के अंदर स्कूल्स के जो टीचर्स है वो बच्चों की प्रॉब्लम को समझते हैं प्रिंसिपल ना समझे बट टीचर्स समझते हैं इसलिए टीचर्स की डिमांड है उपीनिन है कि अभी स्कूल ना खोले जाए और भी कई साई स्टेट में होता होगा लेकिन मैंने प प्रिंसिपल स्कूल्स के वो डिमांड करें कि पंजाब के अंदर अभी जो स्कूल्स उनको खोल देना चाहिए जिन बच्चों को वैक्सीन लग गई उनके लिए बाकि आपका क्या ओपीनिन आप मेरो कमेंट करके बताना अपने फिर मिली ने चुड़ों सब तक आस नहीं क अगरा चिला कि मांड कि